हलो दोस्तों इस लीडियो के अंदर बात करेंगे प्रोटेक के एम्पिलिफायर के बारे में दोस्तों इस एम्पिलिफायर का मोडल नंबर है दी एमेक्स पंदरह जीरो दो एम दोस्तों ये एम्पिलिफायर की पूरी टेल और पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं कि इस amplifier के आठ ओम चार ओम और दो हम में आपको कितना output मिलेगा इस amplifier का dumping factor क्या है इस amplifier का वसन कितना है और साथ ही दोस्तों इस amplifier का connection ही बताऊँगा कि आप speaker की connection कैसे करेंगे तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर बिल ले वाली है आप वीडियो को आखिर देखें दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आगे हमको दबा लिजे ताकि हमारे आने वाले हर नई वीडियो की notification सबसे पहले आप तक महुँचे तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इस amplifier के 8 ohm, 4 ohm और 2 ohm के बारे में दोस्तों इस amplifier के 8 ohm में आपको 300 watt प्लस 300 watt का output मिल जाता है पर चैनल 4 ohm में आपको 500 watt प्लस 500 watt का output मिल जाता है पर चैनल दो ओम में आपको 750 Watt प्लस 750 Watt का और्पुट मिल जाता है पर चनल दोस्तो इसके उपर जो हम maximum load डाल सकते हैं वो 800 Watt प्लस 800 Watt का load डाल सकते हैं पर चनल दोस्तो इस Amplify का dumping factor आपको 400 मिलने वाला है जो के top के लिए बहुत ही अच्छा है अगर आप इसके पर top चलाते हैं तो बहुत अच्छी तरीके से बज़ेगा और sound भी अच्छी देगा दोस्तो आप इसको top के लिए यूज़ कर सकते हैं दोस्तो इस Amplify का वज़न जो आपको अपरोक्स 22 केजी देखने को मिल जाता है तो चले दोस्तो आप हम बात कर लेते हैं कि इसी connection कैसे करेंगे दोस्तो जैसा कि आपको इस Amplify के आठ होम में आपको 300 Watt का output मिल जाता है पर चैनल तो इस condition में आप 300 Watt का single speaker आप यूज़ कर सकते हैं पर channel एक यानि एक channel में एक और दूसरे channel में एक 300 Watt का single speaker आप यूज़ कर पाएंगे आठ होम पर चार होम में आपको 500 Watt प्लस 500 Watt का output मिल जाता है तो इस condition में आप 500 Watt का double speaker आप एक channel में यूज़ कर सकते हैं या यूज़ समझ लिज़े चार होम बाला टॉप आप यूज़ कर सकते हैं एक channel में जिसके अंदर 800 Watt के दो speaker लगे होंगे तो आप easily 4 Ohm पर दो speaker चला सकते हैं 800 Watt का ठीक दोस्तों 2 Ohm पर आपको 750 Watt प्लस 750 Watt का output मिल जाता है तो इस condition में आप 4 400 Watt का दो टॉप आप एक channel में यूज़ कर सकते हैं चार Ohm बाला एक टॉप के अंदर जो speaker लगा होगा वो 2 200 Watt के दो speaker लगे होंगे टोटल आप 4 speaker चला सकते हैं एक channel में 200 Watt का एक channel दोस्तों आप दूसरे चैनल में भी आप 4 speaker चला सकते हैं 200 Watt का टोटल आप 8 speaker चला पाएंगे एक channel में 4 speaker दूसरे channel में 4 speaker या यूज़ मझे लिए दो टॉप आप चला पाएंगे डबल speaker वाला जिसके अंदर जो speaker लगा होगा टॉप के अंदर 2 200 Watt का दो speaker लगा होगा तो इसी तरीके से आप दो टॉप पर channel चला सकते हैं चार ओम वाला फिर दोस्तों उम्मिद करते हैं कि दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी पचले दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ किसी नई कंडेंट के साथ अपना और अपना ख्यार लगए हुआ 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 हुआ